नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR, मैं हूं आदेश पुरी। भारतीय राज्य व्यवस्था में ब्यूरोक्रेसी का काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान होता है। ये नौकरशाही जो है यही पर्दे के पीछे से पूरे देश को चलाती है, पूरे देश की व्यवस्था को कंट्रोल करती है। और ब्यूरोक्रेसी में सबसे ऊपर का स्थान होता है IAS अफसरों का, यानी कि भारतीय प्रशासनिक सेवा के अफसरों का। कहा जाता है कि केंद्र में या राज्य में जब तक IAS अफसरों की एक अच्छी टीम सरकारों को नहीं मिलती है तब तक वो सरकार सक्सेस नहीं कर पाती है। और यही कारण है कि कोई भी बड़ा से बड़ा नेता क्यों ना हो, वो अच्छे IAS अफसरों को अपने साथ रखता है, क्योंकि जितने भी नीति निर्माण होता है और उसको इम्प्लीमेंट कराना होता है उसमें IAS अफसरों का काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान होता है। और आपको बताएं कि केंद्र स्तर पर जो है वो भारतीय प्रशासनिक सेवाओं को के अधिकारियों को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर बुलाया जाता है और केंद्र के विभिन्न संस्थानों का सचिव और बड़े-बड़े पद दिए जाते हैं और सरकार जो है उनसे नीति निर्माण में मदद लेती है और उसके क्रियान्वयन में काफ़ी इनका महत्वपूर्ण योगदान रहता है। आपको बताएं कि मौजूदा मोदी सरकार जो है वो झारखंड के अफसरों पर काफ़ी ज़्यादा विश्वास कर रही है और वजहें भी है क्योंकि वो इतने योग्य और कुशल हैं कि सरकार को काफ़ी मदद कर रहे हैं गवर्नेंस में। और यही कारण है कि मोदी सरकार ने चार IAS अफसर जो कि झारखंड कैडर के हैं उन्हें काफ़ी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी है। आप हम हम आपको बताएंगे, सबसे पहले उसमें नाम आता है जो झारखंड कैडर के जो IAS अधिकारी हैं उन्नीस सौ पचासी बैच के हैं अमित खरे। और अमित खरे के बारे में बताएं कि इनका जो कैरियर है उपलब्धियों से भरा पड़ा है। वो केंद्र सरकार में महत्वपूर्ण शिक्षा मंत्रालय और सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की कमान संभाल रहे हैं। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय में उन्होंने जहां दूरदर्शन के दायरे का विस्तार किया, वहीं झारखंड समेत देश के एक दर्जन राज्यों को डीडी फ्री डिश प्लेटफॉर्म में लाने में कामयाबी पाई है। उनके नेतृत्व में नवंबर 2018 में गोवा में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन हुआ। अमित खरे बिहार झारखंड के महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं। उन्हें बहुचर्चित चारा घोटाले का पर्दाफाश करने का भी श्रेय जाता है। उन्होंने झारखंड के सिंहभूम में पदस्थापना के दौरान डायन बिसा, बिसाही सरीखे अंधविश्वास के खिलाफ लोगों को जागरूक किया और इस पर रोक लगाने के लिए कई कड़े कानून बनवाने में कामयाबी हासिल की। और यही कारण रहा कि इनकी जो है केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के दौरान इन्हें इतना अहम मंत्रालय का जिम्मेवारी दिया गया है और वहाँ भी ये अपने कर्तव्यों का बहुत ही अच्छे से निर्वहन कर रहे हैं। वही दूसरा नाम आता है उन्नीस सौ बिरासी बैच के IAS अधिकारी राजीव गौबा का। केंद्र में महत्वपूर्ण कैबिनेट सचिव के पद पर ये हैं। इससे पूर्व उन्होंने केंद्रीय गृह मंत्रालय और शहरी विकास मंत्रालय में सचिव पद की अहम जिम्मेदारी निभाई।
महत्वपूर्ण नीति निर्धारकों में शुमार राजीव गौबा लगभग एक वर्ष तक झारखंड के मुख्य सचिव के पद पर भी रहे। बिहार झारखंड में महत्वपूर्ण पदों पर तैनात रहे राजीव गौबा पटना विश्वविद्यालय से भौतिकी के स्नातक हैं। उन्होंने उस वक्त कैबिनेट सचिव के पद की जिम्मेवारी संभाली जब जम्मू कश्मीर को विशेष सुविधा प्रदान करने वाली धारा 370 हटाने का निर्णय लिया गया। तो राजीव गौबा जो हैं वो काफ़ी जिम्मेवार और जो हैं कैबिनेट सचिव हैं और इससे पहले बता दें आपको कि शहरी विकास मंत्रालय और होम मिनिस्ट्री से भी जुड़े रहे हैं। झारखंड के चीफ सेक्रेटरी के पद भी संभाले हुए हैं। ये काफ़ी एक्सपीरियंस्ड हैं और यही कारण है कि इनके कार्यों को देखते हुए इन्हें केंद्र में कैबिनेट सचिव का दर्जा दिया गया है, जो कि सबसे बड़ा पद होता है ब्यूरोक्रेसी में सेंट्रल लेवल पे। वही आगे की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तासी बैच के झारखंड कैडर के ही IAS अधिकारी हैं नागेंद्र नाथ सिन्हा। केंद्र में ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव की कमान संभाल रहे हैं। उन्होंने ग्रामीण विकास मंत्रालय से जुड़ी योजनाओं को राष्ट्रीय स्तर तक धरातल पर उतारने में महती प्रयास किए हैं। बिहार झारखंड में महत्वपूर्ण पदों पर तैनात इलेक्ट्रिकल इंजीनियर रहे नागेंद्र सिन्हा ने राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण में तैनाती के दौरान महत्वपूर्ण सड़क योजनाओं को मुकाम तक पहुंचाया और भारत माला प्रोजेक्ट को भी सफल बनाने का श्रेय इन्हें ही जाता है। भौतिकी से स्नातक हैं ये और झारखंड कैडर के हैं, ग्रामीण विकास विभाग के सचिव हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट दिया गया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है देश में गांवों को विकास को लेकर काफ़ी जागरूक रहते हैं और यही कारण है कि इन्हें ग्रामीण विकास का सचिव दिया गया है और सरकार का एक बहुत बड़ा दारोमदार इन पर है। वही आगे की बात करें तो उन्नीस सौ बानवे बैच की हैं निधि खरे, जो कि कोरोना काल में आवश्यक वस्तुओं के कीमतों पर नियंत्रण रखने पर कड़ी नज़र रखी हुई हैं। उन्होंने इस बाबत सभी राज्यों को सचेत किया है। बिहार झारखंड में महत्वपूर्ण पदों पर तैनात रही निधि खरे ने गृह मंत्रालय में भी संयुक्त सचिव का जिम्मेदारी का निर्वहन किया है। झारखंड में विभिन्न विभागों में तैनाती के दौरान इन्होंने कई महत्वपूर्ण नीतियों के निर्धारण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो निधि खरे जो हैं इनके भी कार्यों को देखते हुए झारखंड कैडर की IAS अफसर हैं, जिससे जिन्हें जो मोदी गवर्नमेंट में काफ़ी महत्वपूर्ण मंत्रालय दिया गया है और कोरोना काल में जहां सामानों की का बहुत ज़्यादा कालाबाजारी हो रही है और महंगे हो रहे हैं सामान, उन पर कड़ी नियंत्रण बनाए रखने के लिए इन्हें जिम्मेवारी दी गई है। इसके अलावा हम बात करें झारखंड के रहने वाले दो IPS अफसरों की, सबसे ऊपर आता है इसमें नाम राकेश अस्थाना का, जो कि अभी बीएसएफ में डीजी हैं। उन्नीस सौ चौरासी बैच के IPS अफसर हैं, धनबाद के रहने वाले हैं और बताएं गुजरात कैडर के ये अधिकारी थे और, और ये जो हैं बिहार में हुए बहुचर्चित चारा घोटाले कांड के जांच करता रहे। उस समय ये सीबीआई के सीबीआई में इनका पोस्टिंग था। वही आपको हम बताएं कि उन्हें 2002 में गोधरा में हुए साबरमती एक्सप्रेस में जो कांड हुआ था उसका भी इन्वेस्टिगेशन ये सीबीआई अफसर रहते हुए किए।
इसके अलावा इन्हें सीबीआई का स्पेशल डायरेक्टर बनाया गया था। हालांकि इनके सीबीआई के डायरेक्टर अमित वर, आलोक वर्मा से विवाद के कारण जो है आ, इन्हें क्लीन चिट बाद में मिला, लेकिन काफ़ी विवादों में रहे और इन्हें डीजी बीएसएफ का इन्हें दारोमदार मिला है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफ़ी करीबी और विश्वासी ये अधिकारी हैं। वही आगे बात करें तो आ, सुबोध कुमार जायसवाल, जिन जो कि झारखंड के ही रहने वाले हैं, धनबाद के ही रहने वाले हैं और कुछ दिनों पहले ही इन्हें देश की सबसे बड़ी जांच एजेंसी सीबीआई का डायरेक्टर बनाया गया है। आपको बता दें कि सुबोध कुमार सुबोध कुमार जायसवाल झारखंड के रहने वाले हैं, उन्नीस सौ पचासी बैच के महाराष्ट्र कैडर के IPS अधिकारी हैं, महाराष्ट्र के डीजीपी रहे, मुंबई के पुलिस कमिश्नर रहे, रॉ में उन्होंने काम किया और अभी इन्हें वरीयता के आधार पर प्रधानमंत्री, फिर से मुख्य चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और अधीर रंजन चौधरी जो विपक्ष के नेता हैं, इनकी अध्यक्षता में इन्हें देश के सबसे बड़ी एजेंसी, जांच एजेंसी सीबीआई का इन्हें डायरेक्टर चुना गया है। तो आपको बता दें कि झारखंड कैडर और झारखंड के रहने वाले अफसर जो हैं, इन पर मोदी गवर्नमेंट जो है काफ़ी विश्वास कर रही है और अपनी योग्यता, कुशलता के दम पर ये देश में काफ़ी अच्छे काम भी कर रहे हैं। तो आपको बताएं कि नरेंद्र मोदी जो हैं उनका विशेष ध्यान झारखंड कैडर के अधिकारियों पर है और इनकी योग्यता ने इनके अपने राज्यों में और केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के दौरान किए गए कार्यों से देश को काफ़ी फ़ायदा हुआ और यही कारण है कि अभी तक इन्हें काफ़ी महत्वपूर्ण पदों पर इनकी तैनाती की गई है। तो ये था ये स्पेशल हमारा ये रिपोर्ट जो कि झारखंड कैडर के और झारखंड में जन्म लेने वाले अधिकारियों के से संबंधित था। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, कमेंट करें, हमारे चैनल NEWS PR को जरूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।